नमस्कार दोस्तों, मैं हूं ऋचा सिन्हा और मेरे चैनल पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले आप सभी को दीपावली की ढेरों शुभकामनाएं। आने वाला वर्ष आपके जीवन में ढेरों खुशियां लेके आए, यही मेरी माँ लक्ष्मी से प्रार्थना है। तो दोस्तों, आज का वीडियो दीपावली के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। वीडियो बनाने में थोड़ी सी लेट हो गई हूँ, क्षमा चाहती हूँ। दोस्तों, कार्तिक माह के कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिथि के दिन दीपावली का महापर्व मनाया जाता है, जो कि इस साल अर्थात 2021 में मनाया जाएगा 4 नवंबर गुरुवार के दिन। और दोस्तों, इस बार की दीपावली अत्यंत खास है क्योंकि इस बार की दीपावली पे अत्यंत शुभ संजोग बन रहे हैं। इस बार दीपावली पर सूर्य, मंगल, बुध और चंद्रमा एक ही राशि तुला में विद्यमान होंगे, जिसको कि अत्यंत शुभ परिणाम देने वाला माना जाता है। और दोस्तों, ऐसी मान्यता है कि तुला राशि में एक साथ सूर्य, मंगल, बुध और चंद्रमा के उपस्थित होने से धन लाभ होने की संभावना बढ़ती है, साथ ही नौकरी और व्यापार में तरक्की के योग बनते हैं। मनुष्य के जातक के मान सम्मान और पद प्रतिष्ठा में वृद्धि होती है। तो दोस्तों, इस बार की दीपावली को हाथ से न जाने दें। दीपावली दीपों का त्योहार है। इसमें दीप के द्वारा जो है घर से और मन से, जीवन से नकारात्मक ऊर्जा को दूर भगाया जाता है, ताकि माँ लक्ष्मी सुख, शांति और समृद्धि का हमारे घर में और हमारे जीवन में वास हो सके। तो दोस्तों, इस दिन अगर आप दीप से जो है कुछ छोटे-छोटे उपाय करते हैं, कुछ महत्वपूर्ण स्थानों पे दीपदान करते हैं, तो इससे आपके जीवन में समस्त परेशानियों का नाश होता है। हर प्रकार की नकारात्मकता, चाहे वो धन संबंधी हो या आप बीमार रहते हो या आपके जीवन में बहुत ज़्यादा परेशानी, कलह चल रहा हो, ये सब दूर होता है। घर से नकारात्मकता दूर होती है और जीवन में सुख समृद्धि का वास होता है। तो इस वीडियो को ध्यानपूर्वक लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि दीपावली के दिन किन स्थानों पे दीप जलाना, दीपदान करना अत्यंत आवश्यक है। तो घर से शुरू करते हैं। तो सबसे पहले पूजा का जो स्थल है, ये हम सभी जानते हैं। इस दिन लक्ष्मी जी की पूजा हम करते हैं। माँ लक्ष्मी और श्री गणेश भगवान के इस दिन हम विधिवत पूजा अर्चना करते हैं, ढेरों दीप जलाते हैं। परंतु दोस्तों, एक तिल का बड़ा दीपक इस दिन आप ऐसा जलाएं माँ लक्ष्मी के सामने जो रात भर जलता रहे। और साथ ही वहां पे एक दीपमाला सजाएं। दीपमाला में आप 11, 21 इस संख्या में आप दीप जला सकते हैं और उस दीपमाला की पूजा जरूर करें। दीपमाला में जो 11, 21 दिए आपने जलाए हैं वो बुझ भी जाए तो कोई बात नहीं, लेकिन बीच में एक बड़ा दीपक तिल के तेल का और उसमें लाल रंग का कलावा डाल के जलाएं, जो कि रात भर जलते रहना चाहिए।
दूसरा दीपक आपको घर में कहाँ जलाना है? और दोस्तों, इसके बाद दूसरा दीपक आप अपने घर में जहाँ पे पीने का जल रखते हैं वहां पे जलाएं। ये दीपक आपके पूर्वजों के निमित्त होगा और उस दीपक का मुख जो है वो पूर्व दिशा की ओर होना चाहिए और वहां पे साथ ही अपने पूर्वजों को नमन भी करें। तीसरा दीपक आपको जो है माँ तुलसी के सामने जलाना चाहिए। अधिकतर लोग जलाते भी होंगे। तो माँ तुलसी के सामने इस दिन एक दीपक जरूर जलाएं। अगर आपके घर में शमी का पेड़ है या केले का पेड़ है तो उसके नीचे भी दीपक जरूर जलाएं। इसके बाद आपको जो है दीपक जलाना है अपनी मुख्य द्वार पे। मुख्य द्वार के दोनों तरफ जो है चौमुखा दीपक जलाएं, जिसमें चार मुख हो, चार बत्तियां डालें और ऐसा दीपक जलाएं जो रात भर जलता रहे। ये टोटका दोस्तों बहुत ही कारगर सिद्ध होता है माँ लक्ष्मी को अपनी ओर आकर्षित करने के लिए, अपने घर में आकर्षित करने के लिए। घर से दुख और दरिद्रता भागती है और माँ लक्ष्मी का आगमन होता है। इस उपाय को आप हर पूर्णिमा या अमावस्या को दोहरा सकते हैं। साथ ही एक ऐसा दीपक आप अपने घर के आंगन में बीचों बीच जलाएं, जो कि घर का ब्रह्म स्थान कहा जाता है। वहां पे एक ऐसा दीपक जलाएं जो रात भर जलता रहे। और दोस्तों, ये तो मैंने कई बार बताया है कि जब भी आप दीपक जलाते हैं तो दीपक को आपको आसन जरूर देना होता है। दीपक के नीचे आप पुष्प या अनाज जो है जरूर रखें, उसके बाद दीपक जलाएं। इसके अलावा दोस्तों, घर के हर कमरे में एक दीप जरूर जलाएं। छत पे, बालकनी में, आंगन में, हर जगह तो दीपावली के दिन लोग दीपक जलाते ही हैं, लेकिन ये जो स्थान मैंने बताया है इन स्थानों पे दीप जलाना अत्यंत शुभ माना जाता है और इससे घर में बरकत होती है। अब ये घर की बात हो गई। अब घर के बाहर आपको किन स्थानों पे दीपदान करना है। सबसे पहले आपके घर के बगल में कोई भी मंदिर हो, वहां जा करके आप एक दीप जला करके आए। देवी देवताओं का इस दिन आशीर्वाद लेके आए। अगर इस दिन माँ लक्ष्मी और भगवान विष्णु के मंदिर जाते हैं, वहां पे उनका आशीर्वाद लेते हैं, वहां एक दीपक जलाएं और भगवान शिव जहां पे स्थापित हो, शिवलिंग जहां पे हो, वहां पे एक दीपक जलाएं तो अत्यंत शुभ है। साथ ही पीपल के पेड़ के नीचे इस दिन आपको एक दीपक जलाना है। पीपल के पेड़ पे सभी देवी देवताओं का वास माना जाता है, साथ ही पूर्वजों का भी वास माना जाता है। यहाँ पे एक दीपक जलाएं, लेकिन ये ध्यान रखें कि दीपक जला के लौटते वक्त आपको पीछे मुड़ के नहीं देखना है। साथ ही दोस्तों, अगर संभव हो और घर के अगल-बगल कोई वट वृक्ष या बेल का पेड़ हो तो वहां पे भी दीपदान जरूर करें।
किसी भी प्रकार की नकारात्मकता को अपने ऊपर से, जैसे रोग हो, बीमारी हो, या फिर आपको बहुत क्रोध आता हो, बहुत चिंता रहती हो, तो इस तरह की नकारात्मकता को दूर करने के लिए किसी भी सुनसान चौराहे पर, चौराहा मतलब जहाँ से चार रास्ते जाते हों, वहाँ पर एक दीपक जरूर जलाएं। तो अब जान लेते हैं कि इस साल दीपावली पे लक्ष्मी पूजा का शुभ मुहूर्त क्या है। जैसा कि मैंने बताया, दीपावली मनाई जाती है कार्तिक माह के कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिथि को। तो अमावस्या तिथि प्रारंभ होगी 4 नवंबर को सुबह के छह बज के तीन मिनट से और ये रहेगी 5 नवंबर के सुबह के दो बज के चौवालीस मिनट तक। वहीं 4 नवंबर गुरुवार के दिन माँ लक्ष्मी की पूजा का शुभ मुहूर्त होगा शाम के छह बज के आठ मिनट से शाम के आठ बज के तीन मिनट तक। ये पूरे एक घंटे छप्पन मिनट का मुहूर्त है। इस बीच में आप लक्ष्मी पूजा प्रारंभ कर सकते हैं, संपन्न कर सकते हैं। दोस्तों, माँ लक्ष्मी की पूजा हमेशा स्थिर काल में की जाती है और वृषभ काल को स्थिर काल माना जाता है ताकि माँ लक्ष्मी हमारे घर में स्थायी रूप से, स्थिर रूप से जो है विराजमान हो। तो ये मैंने आपको वृषभ काल बताया जब आप माँ लक्ष्मी की पूजा करते हैं। इस समय पूजा करने से स्थिर लक्ष्मी का आपके घर में वास होता है। वहीं प्रदोष काल को भी पूजा के लिए शुभ माना जाता है, तो इस दिन प्रदोष काल होगा शाम के पाँच बज के तैंतीस मिनट से आठ बज के नौ मिनट तक। तो उम्मीद है दोस्तों आपको मेरा आज का वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, परिवारजनों के साथ, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और मेरा वीडियो अगर पहली बार देख रहे हैं, मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए और अपना बहुत बहुत ध्यान रखिए। जय माता दी।